नमस्कार प्यारे बच्चो आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल जोगी सर की पार्ट साला में आज हम बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो आपके सामने लेके आए हैं जी हाँ आज हम चार को चार बार परियोग करके यूजिंग फोर फोर टाइम्स 4, 4, 4 and 4 चार को चार बार परियोग करके हमने संख्याएं लिखनी है 0, 1, 2, 3, up to कहां तक 20 तक 20 तक हमने number find out करने हैं 4 को चार बार परियोग करके चलिए बड़ा इंट्रस्टिंग होने वाला है ये वीडियो आप खुद भी पहले इसको अगर कोसिस करेंगे तो बहुत इतनी देर में इस चीज़ को कर पाते हैं, स्टार्ट करें, सबसे पहले, 4, 4, 4 and 4, मैं लेके आना चाहता हूँ, 0, अब इन में प्लस माइनस क्या हम करें, 4 प्लस 4, माइनस 4 प्लस 4, आप यहां पे कोई भी ओप्रेसन लगा सकते हैं, जोड, घटा, गुना, भाग, कोई भी ओप्रेसन आप इसमें लगा सकते हैं, लगाके अपने वैल्यू यह फाइंड आउट कर लिए, देखिए 4 प्लस 4 क्या होता है, 8 होता है, मैनस का निसान, 4 प्लस 4, 8, क्या हो गया, 0 हो गया, फर्स नमबर हमने फाइंड आउट कर दिया, 0 हो गया, इसके बाद हमने 4, 4 4 एंड 4 को यूज करके क्या लेके आना है, 1 लेके आना है, क्या करें हम, 4 प्लस 4, 4 प्लस 4, 8 हो गया, 8 को अगर हम 8 से डिवाइड करें, 8 divided by 8 हमारे पास अंसर क्या आएगा, 1 आएगा, एक नमबर और फाइंड आउट कर दिया, अब नेक्स हमारे पास क्या है, 2 है, तो 4, 4, 4 and 4, बड़ा मज़ेदार हो रहा है, क्या लेके आना हमने, 2, सोचिए, यहां पे हम कौन सा ओप्रेशन लगाएं, देखिए, हमें क्या चाहिए, 2 चाहिए है, 4 divided by 4, 4 divided by 4, क्या होता है, 1, 4 divided by 4, 1 and 1 प्लस 1, 1 प्लस 1, क्या बन जाएगा, 2, 4 को 4 से डिवाइड क्या, 1, 4 को 4 से डिवाइड क्या, 1, 1 प्लस 1, that is 2 हो गया, इसके बाद क्या आना है, 3 आना है, 4, 4, 4 and 4, that is 3, क्या करें, 4 प्लस 4, 8 प्लस 4, 12, 12 को आपने 4 से डिवाइड कर देना, देखिए, यह कितना बन गया हमारा, 12 बन गया, 12 को 4 से आ भाग करोगे, तो कितना हो जाएगा, 12 डिवाइड बाइ 4, that is 3, गोट इट, बहुत ही इंटरस्टिंग बन रहा है, चलिए, नेक्स देखते हैं, नेक्स हमारे पास क्या ना चाहिए, 4, 4, 4 and 4, हमारा क्या बनना चाहिए, 4 बनना चाहिए, क्या करें हम, 4 प्लस 4 इंटू, 4 माइनस, देखि 0 होगा, ध्यान दीजिए, यह 0 हो गया, 0 को किसी से भी multiply करेंगे, हमारे पास 4 प्लस, 4 इंटू 0 बन रहा है, 4 प्लस का 0, that is 4, so interesting, good, 4 बन गया, अगला नमबर, 5, 4, 4, 4, 4, क्या आना चाहिए, 5 आना चाहिए, क्या करें हम यहाँ पे, हम करते हैं, 4 इंटू 4, multiply क्या, कितना ह हो गया, 16, 16 में 4 एड़ कर दो, 20, 20 को 4 से डिवाइड कर दो, 5, कितना हो गया, 5 हो गया, 4 इंटू 4, 16 हो गया, 16 में 4 एड़ करोगे, हमारे पास कितना होगा, 20, 20 को हमने 4 से डिवाइड करना है, 20 डिवाइड बाई, 4, कितना हो गया, 5 हो गया, चैलिए, अब हम 6 से करते हैं, हमने 5 तक कर लिया अब हम 5 से लेगे 10 तक यहांपे करने वाले है क्या 4 4 4 and 4 क्या लेके आना हमने 6 लेके आना है तो हम क्या करें 4 प्लस 4 हमारा कितना हो गया 8 हो गया 8 में से हमें 2 माइनस करना है 8 में से 2 माइनस करें 4 प्लस 4 8 divided by 4 2 माइनस नहीं तो हम कोई और तरीका जरूरी नहीं है एक ही जो अंसर है वो 2-3 तरीके से भी आ सकता है 4 प्लस 4 8 हो गया 8 को 4 से डिवाइड किया 2 हो गया 2 प्लस 4 कितना हो जाएगा 6 देखिए 4 प्लस 4 8 है 8 को 4 से डिवाइड किया बोर्ड मास में हम पहले ब्रैकेट सोल करते हैं बोर्ड मास वाला फार्मूला जरूर ध्यान रखें B O D M A S B का मतलब ब्रैकेट O का मतलब O D का डिवाइड M का मल्टिप्लाई A का एड और S का सब्ट्रेक्शन तो पहले ब्रैकेट सोल किया हमने 8 8 को 4 से डिवाइड और प्लस का 4 8 को 4 से डिवाइड करेंगे कितना होगा 2 प्लस का 4 क्या हो गया 6 हो गया अब next 4, 4, 4 and 4 हमें क्या वैल्यू चाहिए 7 चाहिए हम 4 प्लस 4 को एड करते हैं 4 प्लस 4 8 हो गया 8 में से मैंने 1 माइनस करना है तो माइनस 4 डिवाइड बाइ 4 देखी यह हमारे पास बन गया 8 माइनस का साइन 4 को 4 से डिवाइड करोगे 1 तो 8 माइनस 1 की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास 7 हो गयी इंटरस्टिंग था अब इसके बाद हमें 8 चाहिए 4 4 4 4 4 That is equal to 8 4 Plus Plus Minus 4 Plus 4 8 हो गया 4 minus 4 0 हो गया That means 8 plus 0 That is 8 हो गया बड़े असान था चैलिए यह और तरीके से भी आ सकता है Find out कीजिए अब आप इसके अलावा भी और बहुत सारे मैतर हैं जिनसे आप यह values निकाल सकते हैं अब मुझे क्या चाहिए 9 चाहिए 4 4 4 That is 9 हमें 4 plus 4 8 हो गया यहां पर एक और add करना 4 divided by 4 1 बन जाएगा Plus कर दीजिए 4 plus 4 8 Plus यह हमारा 1 बन गया 8 plus 1 कितना हो गया 9 हो गया And then 4 अब हमें चाहिए 10 4 4 4 And 4 क्या value देखिए हमने यह कहा था कि आपका Plus Minus Subtraction Division या अन्य कोई भी आप इसमें operation लगा सकते हैं तो हम यहाँ पे एक नया operation इंट्रडूस करने जा रही हैं 4 plus 4 कितना हो गया हमारा 8 हो गया 8 plus 4 हमारा कितना हो गया 12 12 में से मैंने 2 Minus करना है अगर हम इसको root 4 ले ले और इसको Minus करते हैं root 4 के value क्या होती है root 4 that is 2 होता है तो 4 plus 4 plus 8 हमारे पास यह 12 हो गया 12 में से root 4 के value 2 यह क्या हो गया हमारा 10 हो गया बहुत यह सान था चलिए अब हम नेक्स नंबर करते हैं 11 से लेके 15 और फिर 15 से लेके 20 तक करेंगे 4, 4, 4 and 4 हमारे पास value कितनी आने चाहिए यह 11 दस्तक हम कर चुके हैं यहां पर मैं एक चीज और इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूँ वो है हमारा factorial factorial 4 factorial divided by root 4 अब बहुत सारे बच्चों को इस factorial का नहीं पता होगा मैं इसके बारे में बता दू अगर हम factorial की बात करते हैं जैसे हमने 3 factorial किया है उसका मतलब होता है 3 into 2 into 1 3 से लेके यहां तक की जो multiply है सब ही आ जाएंगी अगर हम 4 factorial की बात करेंगे 4 into 3 into 2 into 1 4 3 जा 12 जा 24 यहां पर value कितनी आनी थी 6 आनी थी अगर 7 factorial होगा 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 तो यह मेरा कितना है 4 factorial 4 factorial की value हमार पास कितनी होगी 24 divided by root 4 divided by root 4 means root 4 की value हमार पास कितनी होगी 12 तो यहां तक की value मेरे पास कितनी होगी 12 होगी मुझे 11 चाहिए minus कर दिया मैंने 4 divided by 4 4 को 4 से divide करेंगे तो हमारा 1 हो जाएगा बीच में minus 1 किया है मैंने तो क्या बन गया 11 बन गया easy था मुश्किल नहीं है यह चीज ध्यान रखें जो नए बच्चे हैं जिनको नहीं पता है factorial का यह मैंने आपको समझा दिया है अब इसके बाद हमें 4 4 4 और 4 से क्या लेकिया आना है 12 लेकिया आना है 4 प्लस 4 8 होता है हमारा प्लस रूट 4 प्लस ओफ रूट 4 4 प्लस 4 8 हो गया रूट 4 2 हो गया रूट 4 2 हो गया एड करेंगे तो हमारे पास कितना हो गया 12 हो गया ठीक है next हमें चाहिए 13 4 4 4 and 4 हमें 13 मनाना है 11 और 13 वहाँ पे हमें माइनस एक करना पड़ रहा था यहाँ पे हम प्लस कर देंगे तो सेम चीज हो जाएगी 4 फैक्टोरियल डिवाइड बाई रूट 4 ये वैल्यू तो हमारे पास कितनी आ रही थी 12 आगी थी ठीक है 24 को 2 से भाग करेंगे 12 हो जाएगा अब हम प्लस कर देंगे यहाँ पे 4 डिवाइड बाई 4 की वैल्यू हमारे पास कितनी होगी 1 तो 12 प्लस 1 कितना हो गया 13 हो गया इसके बाद हमें क्या चाहिए 14 means 4, 4, 4 and 4 से हमें क्या चाहिए 14 चाहिए 4 प्लस 4 प्लस 4 ये कितना हो गया हमारा 12 हो गया 12 और प्लस में कितना चाहिए मुझे 2 चाहिए तो प्लस का रूट 4 कर देते हैं रूट 4 रूट 4 की वैल्यू 2 तो कितना हो गया 14 हो गया अब हमें क्या चाहिए 15 देखिए 4, 4, 4 and 4 को यूज़ करके हमें 15 चाहिए 4 इंट 4 कितना होता है 4 इंट 4 हमारा होता है 16 अब मुझे – 1 चाहिए – 1 यहां से प्लस वन यहां से हम कर चुके है तो – 4 divided by 4 4 divided by 4 1 16 – 1 हमारे पास कितना हो जाएगा 15 हो गया बहुत यह असान था अब इसे आगे करते 16 तू 20 अब 16 to 20 करते हैं 4, 4, 4 and 4 हमें कितना चाहिए? 16 चाहिए 4, 4, 4 से 16 कैसे बनेगा? 4 into 4 हमारा कितना बन रहा है? 16 बन रहा है 4 into 4, 16 अब मुझे ये 0 चाहिए तो हम इसको क्या कर सकते है? 4 minus 4 and plus का 0 ये 0 बन जाएगा means 16 plus 0 that is equal to 16 4 into 4, 16 ये हमारा 0 बन गया अब 4, 4, 4 and 4 हमें चाहिए 17 4 into 4 फिर हमारा पास क्या हो गया 16? अब मुझे 1 एड करना है तो 4 को 4 से डिवाइड करके प्लस का 1 कर देते हैं 16 plus 1 that is equal to 17 हो जाएगा अब हमें 18 चाहिए 4 into 4 हमारे पास ये हो गया 16 16 plus 4 ये हमारा कितना हो गया? 20 हो गया 4 into 4 plus का 4 16 plus 4 that is 20 20 में से मुझे कितना minus करना है? 18 लाने के लिए 2 तो minus का root 4 कर देते हैं हम यहाँ पे 4 बार 4 आगे हैं हमारे पास 4 into 4 plus 4 16 plus 4 20 20 में से 2 minus करेंगे तो कितना हो गया? हमारे पास 18 हो गया इसके बाद हमें 4 into 4 into 4 into 4 into 4 की value हमें कितनी चाहिए? 19 चाहिए 19 के लिए हम क्या करेंगे? देखिए हमने factorial को use किया था हमने उसमें तो 4 factorial 4 factorial कितना हो गया हमारा? 24 हो गया 24 minus 4 24 minus 4 that is हमारे पास कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा 20 में से मुझे 1 minus करना है तो 4 को 4 से divide करेंगे क्या आजाएगा? 1 आजाएगा और 1 आप 20 में से minus कर सकते हैं तो हमारे पास कितना हो जाएगा? 19 हो गया बड़ा ही असान हो गया अब 20 4 into 4 4 4 4 4 4 से हमें 20 लेके आना है 4 4 जा कितना हो गया? 16 हो गया? 16 plus root 4 plus root 4 means 16 plus 2 plus 2 that is 20 तो ये हमने एक से लेके 20 तक केवल 4 को चार बार यूज करके उनके उपर जोड घटा गुना भाग करके हमने एक से लेके 20 तक संख्या इन चीजों को आप दूसरे मैथड से भी कर सकते हैं ट्राइ चीजिये आपकी value कुछ और तरीके से भी आ सकती है और यही नहीं मैं आपको बता दूँ ये केवल 20 तक ही आना जुरूरी नहीं है ये 20 से जादा भी आ सकती है कोशिस कीजिये find out करने की कोशिस कीजिये कि हम आगे कितने तक नंबर ग्याद कर सकते हैं चलिए इस वीडियो में इतना ही बहुत interesting थी इस वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो में अगले क्वेस्टन के साथ फिर मिलते हैं तब तक के लिए जै हिन जै भारत